मेरे प्यारे देश स्वासियों अब मन की बात में मैं एक ऐसे विशे पर बात करूँगा जिसमें आपको आनन्द भी आएगा गर्व भी होगा और मन कहर उठेगा वा भाई वा दिल खुश हो गया देश के सबसे पुराने साइन्स इंस्टिटूशन्स में से एक बैंगलोरु का इंडियन इंस्टिटूट अब साइन्स यानि आयाई एससी एक शांदार मिशाल पेश कर रहा है मन की बात में मैं पहले इसकी चर्चा कर चुका हूँ कि कैसे इस संस्थान की स्थापना के पीशे भारत की दो महान विभूतियां जमसेजी ठाटा और स्वामी विवेकानन की प्रेडा रही है तो आपको और मुझे आनंद और गर्व दिलाना ले बात ये है कि साल 2022 में इस संस्थान के नाम कुल 145 पेटन्स रहे हैं इसका मतलब है हर पांच दिन में दो पेटन्स एक रेकोर्ड अपने आप में अधभूत है इस सफलता के लिए मैं IISC की टीम को भी बढ़ाई देना चाहता हूँ साथियों आज पेटन्स फाइलिंग में भारत की रेंकिंग साथवी और ट्रेड मार्स में पांच वी है सिर्फ पेटन्स की बात करें तो पिछली पांच वर्षों में इसमें करीब 50 प्रतिशत की वृद्धी हुई है Global Innovation Index में भी भारत की रेंकिंग में जवर्दस सुधार हुआ है और अब वो 40 वे पर आप पहुची है जबकि 2015 में भारत Global Innovation Index में 80 नंबर के भी पीछे था एक और दिल्चस्प बात मैं आपको बताना चाहता हूँ भारत में पिछले 11 वर्षों में पहली बात Domestic Patent Filing की संख्या Foreign Filing से अधिक देखी गई है ये भारत के बढ़ते हुए वैज्ञारी सामरत को भी दिखाता है साथियों हम सभी जानते हैं कि 21 सदी की Global Economy में Knowledge ही सरव परी है मुझे विश्वास है कि भारत के TechEd का सपना हमारे Innovators और उनके Patents के दम पर जरूर पुरा होगा इससे हम सभी अपने ही देश में तयार World Class Technology और प्रोडक का भरपूर लाब ले सकेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों नमो एप पर मैंने तेलंगना के इंजीनियर विजेजी की एक पोस्त देखी इसमें विजेजी ने इवेस्ट के बारे में लिखा है विजेजी का आगरह है कि मैं मन की बात में इस पर चर्चा करूँ इस कारकम में पहले भी हमने वेस्ट वेल्थ यानि कछरे से कंचन के बारे में बाते की है लिखें आईए आज इसी से जुड़ी इवेस्ट की चर्चा करते हैं साथियों आज हर गर में मोबाइल फोन लेप्टोप टैबलेट जैसी डिवाइसिस आम हो चली हैं देश भर में इनके संख्या बिलियंस में होगी आज के लेटस डिवाइस बविश के इवेस्ट भी होते हैं जब भी कोई नई डिवाइस खरिता है और फिर अपनी पुरानी डिवाइस को बदलता है तो यह ध्यान रखना जरूरी हो जाता है उसे सही तरीके से डिसकार्ड किया जाता है या नहीं कि अगर इवेस्ट को ठीक से डिस्पोज नहीं किया गया तो यह हमारे परियावरण को भी नुक्सान पहुंचा सकता है लेकिन अगर सावधानी पुर्वक ऐसा किया जाता है तो यह रिसाइकल और रियूज की सर्कुलर एकोनामी की बहुत बड़ी ताकत बन सकता है सहीवत राश की एक रिपोर्ट में बताया गया था कि हर साल पचास मिलियन टन इवेस्ट फैका जा रहा है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना होता है मानव इतिहास में जीतने कमर्शिल प्लेन बने हैं उन सभी का वजन मिला दिया जाए तो भी जितना इवेस्ट निकल रहा है उसके बराबर नहीं होगा यह ऐसा है जैसे हर सेकंड आठ सो लेप्टॉप फैक दिये जा रहे हो आप जानकर चौक जाएंगे कि अलग अलग प्रोसेस के जरिये इस इवेस्ट से करीब 17 प्रकार के प्रेशस मेटल्स निकाले जा सकते हैं इसमें गोल्ड, सिल्वर, कॉपर और निकल सामिल है इसलिए इवेस्ट का सरुप्यों करना कच्रे को कंचन बनाने से कम नहीं है आज ऐसे स्टार्ट अप्स की कमी नहीं जो इस दिशा में इनोविट काम कर रहे हैं आज करीब 500 इवेस्ट रिसाइकलर्स इस ख्षेतर से जुड़े हैं और बहुत सारे नए उद्यमियों को भी इससे जोड़ा जा रहा है इस सेक्टर ने हजारों लोगों को सीधे तोर पर रोजगार भी दिया है बैंगलोरू की इपरीसरा ऐसे ही एक प्रयास में जूटी है इसने प्रिंटेड सर्कीट बॉर्ड्स की किमती धातों को अलग करके ही स्वदेशी टेक्नलोजी विक्सित की है इसी तरह मुंबई में काम कर रही इको रिको ने मोबाइल एप से इवेस को कलेक करने का सिस्टिम तयार किया है उत्रा खन के रूड़की की एटेरो रिसाइक्लिंग ने तो इक शेतर में दुनिया भर में कई पैटर्स आसिल किये है इसने भी खुद की इवेस रिसाइकल टेक्नलोजी त्यार कर काफी नाम कमाया है भोपाल में मोबाइल एप और वेबसाइट कबाड़ी वाला के जरिये तनों इवेस्ट एकत्र किया जा रहा है इस तरह के कई उदारण है इस सभी भारत को ग्लोबल रिसाइकलिंग हब बनाने में मदद कर रहे हैं लेकिन ऐसे इनिशेटिव की सभलता के लिए एक जरूरी शर्द भी है वो यह है कि इवेस्ट के निप्टारे से सुरक्षित उप्योगी तरुकों के बारे में लोगों को जाकरूक करते रहना होगा इवेस्ट के ख्षितर में काम करने वाले बताते हैं कि अभी हर साल सिर्फ 15-17 प्रतिशद इवेस्ट को ही रिसाइकल किया जा रहा है